Hello everyone and welcome back to my channel. My name is Bushra Khan. आज की वीडियो में स्टूडेंट्स हम डिस्कस करने वाले हैं लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड डेली यूज सेंटेंसेस को। सो, देखते हैं आप कितने सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लेते हैं। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब तो बनता है। सो फर्स्ट is, अगर आप कहते हैं कि यह गैर कानूनी कार्य है या फिर यह काम गैर कानूनी है, सो, इसको इंग्लिश में कैसे कहा जाएगा? आपको कहना होगा this is an illegal act. Next देखिए, यह कानून के विरुद्ध है, तो इसको इंग्लिश में कहेंगे it is against the law. Next देखिए, कानून की जानकारी ना होना कोई बहाना नहीं है। अगर आपको इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है तो आपको कहना होगा ignorance of law is not an excuse. Next is, अगर आप कहते हैं उस पर चोरी का इल्जाम है, सो इसको इंग्लिश में कैसे कहेंगे? आपको कहना होगा he is accused of theft. वहीं अगर आप कहें उस पर हत्या का इल्जाम है, सो इसकी इंग्लिश होगी he is accused of murder. Next देखिए, उसने इस मामले की सूचना पुलिस को दे दी, इसकी इंग्लिश होगी he informed the police about this matter. एक और देखिए, अगर आप कहते हैं उसने पुलिस को सूचित कर दिया, सो इसकी इंग्लिश है ही या she reported to police. Next देखिए, ये बहुत कॉमन सेंटेंस है, अपराधी को बरी कर दिया मींस उसको रिलीज कर दिया। अगर आपको इसको इंग्लिश में कहना है तो आपको कहना होगा the accused was acquitted. Next देखिए, अगर आप कहें कि यह सब फर्जी दस्तावेज है, सो इसकी इंग्लिश होगी these are all forged documents. Next is, अगर आप कहते हैं कि वह निर्दोष है या फिर वह बेगुनाह है, सो इसकी इंग्लिश होगी ही या she is innocent. Next, आप मेरे गवाह हैं, इसको इंग्लिश में कहा जाएगा you are my witness. Next, मेरे वकील ने गवाह से प्रश्न पूछे, इसको इंग्लिश में कहेंगे my lawyer cross examined the witness. Next is, police इस केस की छानबीन कर रही है, इसकी इंग्लिश होगी the police is investigating the case. Next देखिए, जज ने उसे मृत्युदंड दिया, इसको इंग्लिश में कहा जाएगा द जज sentenced him to death. Last is, अगर आप कहें कि मैं इस मामले का चश्मदीद गवाह हूं, सो इसकी इंग्लिश होगी I am an eye witness in this case. So students, ये थे लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड कुछ common daily use sentences and I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.